नमस्कार, divyang news special चैनल में आज एक बार फिर से उपस्थित हुआ हूँ एक नए और महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। आज बात करूँगा बायोनिक विजन या कृत्रिम आँख के बारे में, जिसकी खबरें फिर से चर्चाओं में हैं। दो दिन पहले भी एक खबर आई जिसे मैंने वीकली न्यूज़ में भी शामिल किया। मोनाश विश्वविद्यालय, जिसे सिडनी यूनिवर्सिटी भी कहा जाता है, उसकी तरफ से दावा किया गया है कि उसने एक ऐसी आँख तैयार की है जिससे ब्लाइंड भी नॉर्मल व्यक्ति की तरह चीज़ों को देख सकता है। हालाँकि मोनाश यूनिवर्सिटी और न्यू साउथ वेल, इन दोनों संस्थाओं की तरफ से पहले भी खबरें और दावे किए जाते रहे हैं। लंबे समय से ये दोनों संस्थाएँ मिलकर काम कर रही हैं। आज मैं इसी पर बात करूँगा कि अब तक कितनी सफलता बायोनिक विजन को लेकर मिली है, कौन-कौन सी कंपनी इस पर काम कर रही हैं, जिन लोगों के ये आई प्लांट की गई है उनकी वर्तमान में क्या स्थिति है, कितना खर्चा इस पर आता है, भारत में इसको लेकर क्या स्थिति है, दूसरे देशों में कितना काम हुआ है, भविष्य में इसको लेकर क्या संभावना है और मोनाश यूनिवर्सिटी की भी मैं विस्तार से चर्चा करूंगा। सबसे पहले बात करते हैं बायोनिक विजन या बायोनिक आँख है क्या। बायोनिक विजन एक कृत्रिम आँख के रूप में काम करती है, कृत्रिम दृष्टि के रूप में काम करती है, जिससे ब्लाइंड व्यक्ति भी नॉर्मल व्यक्ति की तरह आसपास की चीज़ों को देखने लगता है। और इस तरह की दृष्टि के लिए तीन उपकरण महत्वपूर्ण होते हैं। एक होता है कैमरा, जो कि चश्मे के साथ यूज किया जाता है। दूसरी होती है एक डिवाइस जिसकी कनेक्टिविटी कैमरे से होती है और दूसरी तरफ एक माइक्रोचिप से होती है। और इस माइक्रोचिप को एक विशेष सर्जरी के माध्यम से रेटिना के पिछले हिस्से में प्लांट किया जाता है और उसके बाद में ये आँख काम करने लगती है। यानी मैं सरल भाषा में कहूँ तो कैमरा पहले आसपास की चीज़ों की छवि लेता है जो कि धुंधली होती है, जिसको फॉस्फीन भी कहा जाता है, जिसे नॉर्मल व्यक्ति आंख बंद कर लेता है और उसके बाद में कुछ कलर्स का वो आभास करता है। उसी तरह से कैमरा आसपास की वस्तुओं की तस्वीरें लेता है, फिर डिवाइस के माध्यम से उसे मस्तिष्क तक पहुंचाया जाता है। मस्तिष्क फिर उन छवियों को वापस उस चिप के माध्यम से डिवाइस तक और कैमरे तक पहुंचाता है क्लियर करके, और फिर व्यक्ति आसपास की चीज़ों को नॉर्मल व्यक्ति की तरह देखने लगता है। यानी इसे ऐसा भी समझा जा सकता है कि पुराने ज़माने में जो कैमरा होता था जिसमें रील यूज़ की जाती थी और किसी व्यक्ति की तस्वीर ली जाती थी तो वो साफ़ नहीं होती थी, यानी उसे नेगेटिव बोलता, बोला जाता था, जो कि धुंधला होता था और उसके बाद में उसकी धुलाई की जाती थी और फिर उसके बाद में एक क्लियर चित्र या तस्वीर तैयार होती थी। तो उसी तरह से ये भी काम करता है। अब बात करते हैं कि कौन-कौन से देश हैं जो इस पर काम कर रहे हैं, जिनको बड़ी सफलता अब तक मिली है। इन देशों में रसिया है, अमेरिका, फ्रांस, हॉलैंड, जापान और ऑस्ट्रेलिया। इनको बड़ी सफलता अब तक मिल चुकी है, जिसमें यूके भी शामिल है। पिछले वर्ष उसे भी इसके लिए सफलता मिली है। तो ये ऐसे देश हैं जिन्हें बड़ी सफलता इसके लिए मिल गई है। इस पर काफ़ी कुछ काम हो चुका है और काम अभी भी जारी है। बाकी के जो देश हैं, चाहे भारत की बात करें या अन्य देशों की, काम वहाँ पर भी हो रहा है जो कि शुरुआती दौर में है, लेकिन अभी तक किसी प्रकार की सफलता इन देशों को नहीं मिली है। आरंभिक जो अवस्था में है, चर्चाएँ उन देशों में होती रही हैं, लेकिन कोई बड़ी सफलता अभी तक बाहर निकल कर नहीं आई है। जिन देशों का मैंने नाम बताया, चाहे रशिया हो, अमेरिका हो, फ्रांस हो या ऑस्ट्रेलिया, इनको ज़रूर सफलता मिली है, ये कामयाब रहे हैं इसके लिए। अब बात करते हैं मोनाश यूनिवर्सिटी की। मोनाश यूनिवर्सिटी भी इस पर लंबे समय से काम कर रही है और सफलता की जहाँ तक बात है तो पहले ही उसे सफलता मिल चुकी थी, लेकिन कुछ जो कठिनाई हैं, समस्या हैं इसको लेकर, अब उस पर काम किया जा रहा है और उन सब में इस यूनिवर्सिटी के लिए और दूसरी जो कंपनी है या दूसरे देश की जो संस्था है, उनके लिए सबसे बड़ी चुनौती है कि जो विजन उपलब्ध कराई जाती है, जो आई प्लांट की जाती है और उसके माध्यम से व्यक्ति देखने लगता है, वो स्थिर होनी चाहिए, यानी लंबे समय तक बनी रहनी चाहिए। इसको लेकर समस्या है और अभी तक सफलता मिली नहीं है। अभी जो खबर आई है उसमें यह दावा किया गया है मोनाश यूनिवर्सिटी की तरफ से, लेकिन इससे पहले इसको लेकर जो कठिनाई है वो सबसे बड़ी कठिनाई मानी जा रही है दृष्टि की स्थिरता।
मानास यूनिवर्सिटी की तरफ से 2022 में भेड़ पर ये प्रयोग किया गया था, उसके आई प्लांट की गई थी और भेड़ को यानी शिप को इसके लिए उपयुक्त माना। तीन महीने का समय रखा गया था कि तीन महीने तक ये दृष्टि स्थिर रह पाती है या नहीं। तो मुझे लगता है कि शायद उसमें बड़ी सफलता मिली है और उसके बाद ही ये दावा किया गया है। अब बात करते हैं जिन कंपनियों को सफलता मिली है और उन्होंने आई प्लांट आज से 10 साल पहले की और अभी भी वो काम कर रही हैं, तो कौन-कौन सी कंपनी है और उनकी बाज़ार स्थिति क्या है उस पर मैं बात करूंगा। और जिन लोगों के आई प्लांट की गई है उनमें से कितने लोगों की दृष्टि स्थिर है और कितने लोगों को दृष्टि को लेकर समस्याएं आई हैं। बायोनिक आंख प्रत्यारोपण के लिए सफलता प्राप्त करने वाली संस्था या कंपनियों में सबसे पहला नाम आता है एल ए आधारित कंपनी second sight का, जिसका हेड ऑफिस न्यू एंजल्स में स्थित है। दो दशक से ये कंपनी इस क्षेत्र में कार्य कर रही है और 2010 से पहले ही इसने बायोनिक आई प्लांट करके एक बड़ी उपलब्धि हासिल की और उसके बाद में 300 से अधिक लोगों के लिए bionic vision company के द्वारा प्रदान की गई। कंपनी ने जितनी उपलब्धि हासिल की है उतना ही उसको आलोचना का भी सामना इसके लिए करना पड़ा, क्योंकि 300 में से 150 लोगों की जो विजन है वो जा चुकी है विभिन्न कारणों से। और लोगों का आरोप है कि कंपनी ने इसके लिए समय रहते उनकी मदद नहीं की, इस वजह से इतना बड़ा नुकसान उनको उठाना पड़ा, जबकि कंपनी इन आरोपों को खारिज भी करती है। इन्हीं लोगों में से एक हैं बाबरा कैम्बेल्स, जिनके आर्गेस टू आई प्लांट 2010 में की गई। ढाई वर्ष तक वो नॉर्मल व्यक्ति की तरह देख पा रहे थे, लेकिन 2013 में एक ट्रेन यात्रा के समय जब वो ट्रेन से उतर रहे थे तब अचानक से उनकी डिवाइस से तीन बार बीप की आवाज़ आई। उनको लगा शायद मोबाइल की बैटरी डिस्चार्ज है, लेकिन जब आंखों की रोशनी चली गई थी तब मालूम चला कि जिस डिवाइस के माध्यम से वो देख पा रहे थे उसने काम करना बंद कर दिया। उसके बाद में कंपनी से कैम्बेल्स ने संपर्क साधा, लेकिन कंपनी की तरफ से उनको सकारात्मक रिस्पांस नहीं मिला।
और कैम्बल्स का ये भी कहना है कि बायोनिक आई प्लांट करते समय जो खर्चा आता है, उसके अतिरिक्त भी आगे इसका बहुत खर्चा आता है। जैसे हर महीने या हर हफ्ते कंपनी से संपर्क साधना होता है, वहाँ जाना होता है। कंपनी का जिस हॉस्पिटल से समझौता है वहाँ पर चेकअप कराना होता है, डिवाइस की केयर करानी होती है। तो इन सब के लिए एक देश से दूसरे देश की यात्रा करना भी बहुत मुश्किल है, बहुत खर्चीले है, जो कि हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है। इनमें इन डेढ़ सौ लोगों में से अब काफ़ी संख्या में ऐसे भी लोग बताए जा रहे हैं खबरों के अनुसार, वो इस सर्जरी से, इस सुविधा से बाहर आना चाहते हैं, लेकिन उनके सामने सबसे बड़ी समस्या है कि जिस माइक्रोचिप को प्लांट किया गया है उसे बाहर कैसे निकाला जाए, क्योंकि अगर दूसरे हॉस्पिटल के माध्यम से सर्जरी करके फिर से इसको निकाला जाता है तो वो ख़तरनाक भी साबित हो सकता है, जबकि कंपनी दिवालिया हो चुकी है। 2019 में कंपनी की आर्थिक स्थिति कमज़ोर हुई, उसका जो है बाज़ार डाउन हुआ और 2020 में जब कोरोना आया था तो कंपनी ने हार्डवेयर पर काम करना बंद कर दिया और अपने कर्मचारियों को निकाल दिया। उसके बाद में जिन लोगों को इलाज मिल रहा था, 300 लोगों को, वो भी मिलना बंद हो गया। जो केयर का काम कंपनी कर रही थी, कंपनी ने वो बंद कर दिया। जून 2021 में कंपनी दिवालिया हुई और उसके बाद में फरवरी 2022 में इस कंपनी का दूसरी कंपनी के साथ विलय हो गया और उस कंपनी का नाम है बायोफार्मास्यूटिकल। इस कंपनी के साथ इसका विलय हुआ और अब 2023 चल रहा है, तो मार्च की बात है, मार्च 2023 की कंपनी की तरफ से एक रिपोर्ट आती है और उसमें ये कहा जाता है कि कंपनी ने फिर से काम करना शुरू कर दिया है और कंपनी बंद नहीं हुई है, कंपनी को बंद नहीं किया गया। ये भी कंपनी की तरफ से कहा गया कि आ, कुछ लोगों ने इसके लिए अफवाहें उड़ाई कंपनी को बदनाम करने के लिए। ये एक जो कंपनी के प्रवक्ता हैं, पहले दोनों पति पत्नी ब्लाइंड थे और उसके बाद में कंपनी ने आई प्लांट उनके की और बाद में वो व्यक्ति टेरी बांडी ऐसा कुछ नाम है, तो वो प्रवक्ता कंपनी का बना। उसकी तरफ से ये बयान दिया गया कि कंपनी को बदनाम करने के लिए लोगों ने आरोप लगाए, जबकि कंपनी बंद नहीं हुई है। जबकि लोगों का कहना है कि कंपनी ने बंद हुआ और एक रिपोर्ट जो पढ़ने को मिली उसमें भी ये कहा गया कि कंपनी दूसरे कंपनी के साथ विलय उसने कर दिया है और हार्डवेयर पर काम करना उसने 2020 में बंद कर दिया था।
इसके अतिरिक्त एक और कंपनी है जो बायोनिक विजन के लिए काम कर रही है और ये कंपनी है फ्रांस की, जिसका नाम है पिक्स पिक्सियम कंपनी। और 2020 में इस कंपनी को लेकर भी काफ़ी चर्चा हुई। एक खबर काफ़ी चर्चाओं में थी जब कंपनी ने बायोनिक विजन पर बायोनिक विजन का पेटेंट कराया था और उसने दावा किया कि हमने अपने तीनों ट्रायल पूरे कर लिए हैं सफलतापूर्वक और अब इसे मार्केट में उतारा जाएगा और लोगों तक इस सुविधा को पहुंचाया जाएगा। भारत में भी इसकी काफ़ी चर्चा होने लगी थी और लोग इसका खर्चा 20 लाख बता रहे थे और कोई इसका 25 लाख बता रहे थे। आ, लेकिन कंपनी की तरफ से आ, उस पर कोई बयान नहीं दिया गया था, न्यूज़ में भी नहीं था कि इस पर कितना खर्चा आएगा। खासकर जो फ्रांस की कंपनी है उसने इस तरह की कोई जानकारी साझा नहीं की थी कि इस पर कितना खर्चा आएगा। अभी जो इसके खबर आई है इस कंपनी की तरफ से, उसने 38 लोगों के आई प्लांट की है बायोनिक आई, और उसमें कंपनी सफल रही है, ये भी दावा किया गया है। लेकिन इन सभी कंपनियों के सामने सबसे बड़ी समस्या जो है वो है दृष्टि की स्थिरता की, यानी साइट आने के बाद में, आई प्रत्यारोपण के बाद में वो विजन बनी रहनी चाहिए, जो इस पर अभी तक किसी भी कंपनी को सफलता नहीं मिली है जो रिपोर्ट आई है उनके अनुसार। और दूसरा, इस पर होने वाला खर्चा, क्योंकि इसका खर्चा इतना अधिक है कि ज़्यादातर लोग वहन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एक आई प्लांट का खर्चा पाँच मिलियन डॉलर है, यानी लगभग इकतालीस करोड़ के आस साढ़े इकतालीस करोड़ के आसपास खर्चा होता है। जिन लोगों ने ये आई प्लांट करवाई है second sight company के माध्यम से, उन्हें भी मदद लेनी पड़ी और 80 परसेंट बीमा द्वारा कवर किया गया था, तब ये आई प्लांट उन लोगों के लिए की गई। बाकी 20 परसेंट उन्होंने इधर उधर से डोनेशन या अपनी तरफ से खर्च करके आ, ये आई प्लांट करवाई थी। तो एक तो इसका खर्चा बहुत ज़्यादा है, दूसरा इसकी जटिलता, तीसरा कंपनियों पर निर्भरता। अगर कोई कंपनी जैसा कि दिवालिया हो जाती है, आर्थिक स्थिति कमज़ोर हो जाती है, कंपनी बंद हो जाती है, तो उसके बाद में क्या होगा।
इस तरह की बहुत सारी समस्या हैं जिसका समाधान ढूंढा जा रहा है। और मुझे जो लगता है, जो मैंने खबरें पढ़ी हैं, उसके अनुसार लगभग पंद्रह साल अभी इस पर लगेंगे। और मुझे लगता है कि भारत में आने इसको पहुँचने में और भी ज़्यादा समय लग सकता है, क्योंकि यहाँ पर तो अभी इस पर काम आरंभिक अवस्था में है, जो जानकारी प्राप्त हुई है, जो न्यूज़ पहले आई थी। अब तो खैर इसकी चर्चा भारत में नहीं है, दूसरे देशों में ही है। वहाँ पर सफलता मिली है, लेकिन आप कम से कम दस साल इस पर लगेंगे और करीब पच्चीस साल से इस पर काम चल रहा है इन देशों में। कुछ को ज़्यादा सफलता मिली है, कहीं कम मिली है, ये भी है। जिन देशों को सफलता मिली है उनमें फ्रांस है, अमेरिका है और रसिया है, यूके है। और मोनाश यूनिवर्सिटी जो कि ऑस्ट्रेलिया में है, वो अभी इस पर काम कर रही है। तो बहुत सारी समस्या हैं, बहुत अधिक इसका खर्चा, ये सारी चीज़ें हैं। अब बात करते हैं इसके शेयर मार्केट की, जो इसके कमाई है उसके। जब second sight company दिवालिया हुई थी तब उसने सत्तावन यानी फिफ्टी सेवन पॉइंट पाँच मिलियन डॉलर इकट्ठा किए थे और उसके बाद में उसका विलय हुआ। जबकि जो फ्रांस की कंपनी है पिक्सियम, इसकी कमाई 2022 में दो सौ सत्तासी दशमलव पाँच मिलियन डॉलर, चार मिलियन डॉलर इसकी थी और इसका लक्ष्य है कि नौ पॉइंट छः मिलियन डॉलर 2021 तक इसको पहुंचाने का लक्ष्य रखा है। और यही कारण है कि इन कंपनियों को बायोनिक जो है बाज़ार एक कह सकते हैं कि समृद्ध दिखाई दे रहा है, उसमें काफ़ी उम्मीद है इनको, इसलिए विभिन्न ग्रुप के माध्यम से एक लक्ष्य रख दिया गया है और उस पर काम भी हो रहा है। जैसा कि पिक्सियम ने 2031 तक का लक्ष्य रखा है और उसने कहा है कि 9.6 मिलियन डॉलर का उस समय तक का लक्ष्य है, जो कि अभी दो सौ सत्तासी दशमलव चार मिलियन डॉलर कुछ है। इसके अलावा एक I M A R C group है, उसने 2027 का लक्ष्य रखा है उसका भी टारगेट है और उसको भी उम्मीद है कि बायोनिक विजन पर कम, कंपनी जो है अच्छा खासा कमाई कर सकती है और मार्केट इसका समृद्ध हो सकता है, मार्केट बढ़ सकता है। तो इसी उम्मीद के साथ अब ये जो बाकी कंपनी है इन्होंने काम को बढ़ा दिया है तेज़ी अभी लाए, जिस तरह की जो खबरें आई हैं, रिपोर्ट जो आई है उसके हिसाब से, क्योंकि जब तक कंपनी को बाज़ार इसके लिए नहीं मिलेगा तो मुझे लगता है कि बहुत अधिक काम नहीं होगा। और कंपनियों को जब अपना बाज़ार क्लियर नज़र आएगा कि उसमें कंपनी को फ़ायदा है, बड़ा मार्केट है, तो कंपनी रुचि लेंगे और उस पर काम भी करेंगे। और ऐसा ही अब कंपनियों को लगने लगा है कि बायोनिक विजन का एक अच्छा खासा मार्केट आ, मिल सकता है भविष्य में, और एक टारगेट उसके लिए उन्होंने रख दिया है और उस पर काम हो रहा है। और जितना अधिक काम होगा उतना ही आ, लोगों को इसका फ़ायदा भी मिलेगा, इसकी जो दर है वो भी कम हो जाएंगी मार्केट बढ़ने पर। लेकिन अभी कम से कम हिंदुस्तानियों के बूते से ये बहुत दूर है, साढ़े इकतालीस करोड़ रुपए खर्च करना। मुझे लगता है कि पूरी ज़िंदगी की सारी कमाई कुछ भी खर्च नहीं करें, कोई नौकरी वाला व्यक्ति खर्च करेगा तो भी शायद इसको नहीं कर पाएगा। और जिन लोगों के आई प्लांट की गई है तो उनको भी दूसरी जगह से मदद ली है, बीमा द्वारा कवर किया गया है, उनको सहायता मिली है बीमा कंपनियों से और दूसरे लोगों से।